जब हम कहते हैं शिव विनाशक है तो ये दुनिया का विनाश करने की बारे में नहीं है ये आपकी दुनिया का विनाश करने की बारे में है आपकी दुनिया वास्तों में पिछले अनुभवों और छापों का एक संग्रह है आपकी दुनिया अतीत से रची हुई है अतीत वहा यह सिर्फ एक ब्रह्म के रूप में माजूद है और अतीत आपकी विचार प्रक्रिया के माध्यम से वर्तमान में घुस रहा है और यह आपकी इच्छाओं के माध्यम से स्वयम को भविश्य में व्यक्त कर रहा है अगर कोई विचार नहीं होता तो अतीत वर्तमान में माजूद नहीं होता विचार एक भ्रह्म है और इच्छा दोहरा भ्रह्म है क्योंकि इच्छा अतीत को लगातार भविश्य में व्यक्त कर रही है अपने आतीत में जो कुछ जाना है उससे बेहतर जो आपको लगता है आप उसकी इच्छा करते हैं अगर आप स्रिष्टी की भवविता को जानना चाते हैं तो ये सिर्फ वर्तमान पल से ही संभव है जो अभी यहां है सिर्फ यही मार्ग है अगर आप पतीत को ले जाते हैं तो आप ब्रहमीत बन जाते हैं अगर आप भविश्य का एक और भ्रहम पैदा करते हैं तो भ्रहम इतना विशाल हो जाता है कि आपके अनुभव में वास्तविक्ता पूरी तरह से विलुप्त हो जाती है चरम निश्चलता में कोई अतित नहीं होता चरम गतिशिलता में भी कोई अतित नहीं होता ये दो मौलिक मार्ग है जो स्रिष्टी और स्रिष्टी के स्त्रोत तक पहुँच प्राप्त करने के लिए शिव को मिले इसे कारण से उन्हें या तो एक प्रचंड नर्तक के रूप में या एक चरम निश्चलता परस्वी के रूप में निरंतर दर्शाय जाता है योगिक कथाओं में कहाने इस प्रकार चलती है कि शिव निश्चलता से नृत्य में और नृत्य से निश्चलता में जाने लगे दूसरा हर कोई गंधर्व यक्ष तीन और संसार के देवता मोहित होकर उन्हें कौतोहल से देखने लगे उन्होंने इस चरम गतिविदी और चरम निश्चलता का आनन लिया लेकिन उन्हें उनके अनुभव की प्रकृती का कोई अंदाज नहीं था वे इसका स्वाध चकना चाते थे कौतोहल से उनमें रुची जगी रुची होने से उन्होंने उनके थोड़े निकट आने की कोशिश की लेकिन वे उनके नृत्ति की प्रचंडता या निश्चलता की तिवरता को सहन नहीं कर सके उन्होंने योजना बनाने शुरू की कि शिव जिस अनुभव से गुजर रहे थे उस पर वे कैसे पकड़ बनाएं उन्होंने एक सम्मेलन बुलाया जो धीरे धीरे एक शडियंत्र में बदल गया उन्होंने तई किया कि किसी तरह उनकी शादी करा दे हमारे पास अपनी तरप से कोई ऐसा होना चाहिए जो हमें ये बता पाए कि ऐसे परमानन के अनुभव का ऐसे उल्लास का और साथ ही ऐसे मृत्यूर सरीखी निश्चलता का आधार क्या है वे इन दूनों का आनन लेते हुए लगते है हमें अंदर का एक व्यक्ति चाहिए कई चीजे हुई मैं उस शडियंत्र के पूरे विस्तार में नहीं जाऊंगा क्योंकि एक बहुत बड़ा शडियंत्र था अगर आप शिव के अंदर का द्रश जानना चाहते हैं तो उसके लिए जबरदस्त शडियंत्र की जरुरत है जिसके उन्होंने योजना बनाई युक्ति निकाली और उसे कार्यानवित किया तो उन्होंने शिव की शादी सती से करा दी वे जुग गए और वो पूरी तरह से प्रेम में पढ़कर सती के लिए बिल्कुल दिवाने हो गए उन्होंने सती को अपने जीवन का एक अंग बना लिया लेकिन सती के पिता को शिव से घृना थी क्योंकि उनका दामाद एक राजा नहीं था वे अच्छे से कपड़े नहीं पहनता था वे अपने शरीर पर भस्म लगाता था वे मानों खोपडी में भोजन करता था उसके सारे मित्र हर तरह के बेताल, भूत और पिशाच थे वह हमेशा या तो ध्यान में रहता था या नशे में रहता था उसके आँखे या तो मूंदी रहती थी या वह तांडव करता था ये कोई गर्व करने या आसपास होने योग्यदामाद नहीं था कुछ समय बाद दक्ष एक महान यग्य करना चाहता था जिसमें उसने हर राजा, हर देवता और हर यक्ष को बलाया लेकिन उसने शिव को निमंत्रन नहीं दिया शिव और सती जंगल में बैठे थे और वह प्रेम बश शिव को जंगल के फल खिला रही थी क्योंकि वह यही खाते थे उनके पास कोई घर या खाना पकाने की उचिच सुविदा नहीं थी तो वे बस फल या जो कुछ भी भेट में आता था उसे खाते थे तब सती ने बहुत से लोगों को जाते हुए देखा सुन्दर रतों में सारे राजा देवता और देव्या सर्ज धज कर कहीं जा रहे थे तब उन्होंने शिव से पूछा ये क्या है हर कोई कहां जा रहा है शिव ने कहा कोई बात नहीं हमें भी वहां जाने की जरुड़त नहीं है जहां वे जा रहे हैं लेकिन वह बहुत उत्सुक हो गई हर कोई कहां जा रहा है देखिए उन्होंने कैसे कपड़े पहने हुए है ये क्या हो रहा है उन्होंने कहा परिशान मत हो हम यहाँ खुश है क्या तुम ना खुश हो नहीं तुम खुश हो उनके बारे में चिंता मत करू क्योंकि वे जानते थे कि क्या हो रहा है लेकिन उनकी उत्सुकता और नारी सुलब उत्तेजना उन्हें बस यूही बैठे रहने और पेड़ के फलो का आनन नहीं लेने दे रही थी वे बाहर निकली और एक रत को रोक कर उनसे पूछा क्या आप सब कहा जा रहे हैं उन्होंने कहा आप नहीं जानती आपके पिता एक विशाल यग्य एक अरपन कर रहे है और उन्होंने हम सब को बुलाया है क्या आप नहीं आ रही है उन्हें बहुत दुख हुआ जब उन्हें पता चला कि उनको और उनके पती को नहीं बुलाया गया है उन्हें अपमान मैसुस हुआ उन्हेंने सोचा कि ये शिव के साथ अन्याई है उन्होंने शिव से कहा मैं अपने पिता के पास जा रही हूँ उन्होंने ऐसा क्यों किया शिव ने कहा मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता तुम इसके लिए क्यों परिशान हो रही हो हम यहां ठीक है हमें उनके यग्य में क्यों जाना चाहिए लेकिन उन्हें न बुलाये जाने के इस अपमान से बहुत चोट पहुची उन्होंने कहा नहीं मुझे जाना होगा जरूर कोई गलती हुई है हो सकता है कि निमंतरन पत्रक हो गया हो यह नहीं हो सकता वे आपको और मुझे कैसे नहीं बुला सकते मैं उनकी बेटी हूँ जरूर कोई गलती हुई होंगे मुझे यकीन है कि वे ऐसा नहीं करेंगे मेरे पिता ऐसे नहीं है शीव ने कहा मत जाओ लेकिन वह उनकी सुनने वाली नहीं थी और वह चली गई जब सती उत्सव में गई उन्होंने पाया कि उनकी सारी चचेरी बेहने और हर कोई जिसकी थोड़ी भी प्रतिष्टा थी वहाँ पर था पूरी तरह से सज़कर लेकिन वहाँ अपने साधारन कपड़ों में आई थी जिन कपड़ों में वह पहाड़ पर रहती थी तो लोगों ने उनका मजाग बनाया और उन पर हसे उन्होंने पुछा आपका वो भसम लगाए आदमी कहां है वो आदमी कहां है जिसने न जाने कितने समय से अपने बालों में कंदी नहीं की है उन्होंने और सब को अंदेखा कर दिया और वह अपने पिता से मिलने गई अब भी उन्हें यकिन नहीं था कि कोई गल्ती हुई है जब उन्होंने पिता को देखा तो दक्ष बहुत गुसा हो गया लेकिन सतिय ने पुछा अब शिव को आमंत्रित कैसे नहीं कर सकते तब शिव ने हर संभव तरीके से शिव को गाली दी और कहा मैं उसे कभी अपने घर में कदम नहीं रखने दूगा वह बहुत निराश हुई यज्यकी अगनी जल रही थी वह बस उसके अंदर चली गई और खुद को जला डाला नंदी और कुछ दूसरे जो उनकी पीछे गए थे जब उन्होंने ये होते देखा तो वे इतने भाईबीत हो गए कि वे दौड़ते हुए शिव के पास वापस आए और उन्हें बताया कि सती ने खुद को हवन कुंड में जला दिया है क्योंकि दक्ष ने उनका अपमान किया था शिव कुछ समय के लिए निश्चलता में बैठे फिर वा आग बन गए वह क्रोध में बस खड़े हो गए शिव ने अपने उलजे बालों की एक लट तोड़ी और उसे अपने पास की एक चटान पर पटक दिया और एक बहुत शक्तिशाली प्राणी पैदा कर दिया जिसका नाम वीर्भद्र था उन्होंने वीर्भद्र से कहा जाओ यग्य को नश्ट कर दो उससे किसी को कुछ प्राप्त नहीं होना चाहिए दक्ष को भी कोई भी और जो भी इस यग्य में शामिल है उन्हें जाकर नश्ट कर दो बेर्भद्र पूरे क्रोध में गया और उस यग्य का विद्वन्स कर दिया जो भी उसके रास्ते में आया उसने हर किसी को माट डला और सब से बढ़कर दक्ष को भाले से बेद दिया तब शिव आये उन्होंने सती के आधे जले शरीर को उठा लिया और उनका दुख शब्दों से परे था वह उन्हें अपने कंदे पर डाल कर चल दिये वह जबरदस्त क्रोध और दुख में चलते रहे वह शरीर को नीचे नहीं रख रहे थे और नहीं लप्टों को उनके शरीर को जलाने दे रहे थे या उन्हें दफना रहे थे वह बस चलते रहे जैसे जैसे वह चलते गए सती का शरीर सडने लगा और टुकडे टुकडे होकर गिरने लगा और ये चौवन अलग-अलग स्थान पर गिरा ये चौवन स्थान भारत में शक्ति स्थल के रूप में विकसित हुए जैसे उनके शरीर का हर एक हिसा गिरा शक्ति का एक गुण वहां स्थापित हो गया ये देवी के मुख्य मंदिर है उन में से तीन गुप्त माने जाते हैं और वे कहां है उसे कुछ लोगों के सिवाई कोई नहीं जानता लेकिन 51 स्थल लोगों को पता है धानिवाद